कल्याणानां निदानं कलिमलमथनं पावनं पावनानां पाथेयं यन्मुमुक्षो। शबदिपरपद प्राप्ते प्रस्थितस्य। विश्रामस्थानमेकं कविवरवचसां जीवनं सज्जनानां बीजं धर्मध्रुमस्य प्रभवतु भवतां भूते राम नाम। हाँ, उसको रहने दीजिए। जय सिया राम बापू। कहाँ से चालू करें कुछ समझ में नहीं आ रहा। हर वर्ष के भांति इस वर्ष भी पूज्य दादा गुरुदेव मानस रत्न डॉक्टर श्रीनाथ जी मिश्र की कृपा से, पूज्य पिताजी के कृपा से और पूज्य हमारे सामने बाबा बैठे हैं, जो कि मैंने प्रथम बार जब यहाँ पे मेरा प्रवेश हुआ था तलगाजड़ा महुआ में, उसी साल मैंने संबंध बना लिया था कि मोहि तो ही नाते अनेक मानिए जो भावे। तो पूज्य बापू की कृपा से तीसरी बार बोलने का अवसर मिल रहा है और हर बार क्रम बदला गया। पहली बार आए तो चाचा उमाशंकर जी के पहले, आखिरी बार जब 2019 में बोला तो फिर आखिरी सभा के आखिरी में, और आज पहला बोलने का अवसर मिल रहा है, सभा को आरंभ करने का अवसर, शंखनाद करने का अवसर मिल रहा है साहब। तो बापू दा, मैं जब बहुत छोटा था ना तो घर के संस्कार मेरे दादाजी और मेरी दादी के दिए हुए, तो मैं दादी के पास सोया करता था। मेरा समय 40 मिनट ही है ना, 35, आज 5 मिनट घटाया गया है। अच्छा ठीक है, अच्छा तो पौने पौने दस, तो हरीश भाई थोड़ा इशारा कर दीजिएगा, है ना, क्योंकि आज किसी से मांग भी नहीं सकते। <laughs> अभी कुछ लोग अदृश्य हैं और फिर बाबा हैं तो आपका ले सकते हैं ना, तो इसके बाद देखते हैं किसका आता है। तो <laughs> तो मैं उनके साथ जब सोता था ना, तो दादी के ज्ञान और दादा के जो विचार होते हैं वो बड़े शुद्ध होते हैं।
अच्छा हाँ ठीक, तो मना किया राजी। हम्म, राजी। तो दादी एक कहानी सुनाया करती थी कि बेटा एक बच्चा अपनी माँ के साथ गया, तो एक दुकान पे गया, तो उस दुकानदार ने उस बच्चे की मासूमियत और सीधापन देख करके सारे डब्बे के ढक्कन खोल दिए और उससे कहा कि जितनी तुमको इसमें से टॉफ़ी निकालनी है निकाल लो। तो उस बालक ने कहा नहीं नहीं मेरे को तो ज़रूरत नहीं है, मैं इसमें से टॉफ़ी नहीं निकालूंगा। कई बार कहा कि अरे बच्चा निकाल ले, तू बहुत अच्छा लग रहा है, मासूम सा है, निकाल ले। माँ ने भी कहा कि अरे बेटा अंकल बोल रहे हैं तो निकाल ले। तो माँ को भी उसने कहा नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए। जब सामान वामान बंद गया और माँ सामान ले करके जाने लगी तो उस समय बालक भी साथ में जाने लगा। तो जो दुकानदार था उस दुकानदार ने जब बालक को जाते देखा ना, तो दुकानदार को लगा इसने स्वयं नहीं लिया तो क्यों ना हम ही दे दें। तो उसने फिर टॉफ़ी के डब्बे में से टॉफ़ी निकाली अपने हाथ से और उठा करके बालक को दिया। और जब बालक को दिया तो बालक ने उस समय नकारा नहीं, उस समय बालक ने दोनों हाथ फैलाए और फैला करके हाथ में टॉफ़ी लिया और कुछ गिर भी गया। जब कुछ गिर गया ना तो उसको माँ ने उठा लिया। तब बालक और माँ जब रास्ते में जाने लगे तो माँ ने प्रश्न किया बालक से कि बेटा जब दुकानदार तेरे से कह रहा था, वो अंकल तेरे से कह रहे थे कि टॉफ़ी ले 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 ले, तब तूने लिया नहीं, और जब तू चलने लगा और उन्होंने बड़े सहजता से बड़े प्रेम से तुझे जब टॉफ़ी दिया तो तू बड़े प्रेम से ले लिया, माजरा क्या है? कुछ कुछ बच्चे होते हैं ना, बोलते हैं तो बड़ी अच्छी बात बोलते हैं, बालकाल में ही ज्ञान की बात बोल जाते हैं। तो उस समय बालक ने कहा कि माँ मेरे हाथ तो छोटे छोटे हैं और यदि हम डब्बे में से टॉफ़ी निकालते तो दो चार ही आते, यदि हम डब्बे में से टॉफी निकालते तो दो चार ही आते, और अंकल ने जब टॉफी दिया तो उनके हाथ बड़े बड़े हैं, और उनके हाथ जो बड़े बड़े हैं उन्होंने दिया तो संख्या में बहुत ज़्यादा था। तो हम ईश्वर के पास जाते हैं, अपेक्षा लेकर के जाते हैं, पता नहीं ईश्वर हमारे लिए, मेरी दादी ने कहा बेटा पता नहीं हमारे लिए ईश्वर इससे बड़ा कुछ रखा हो, इससे बड़ा कुछ रखा हो। तो हम जब महुआ आए थे तो एक चम्मच लेकर के आए थे। अखिलेश भैया ने मेरे को प्रथम बार, मैं क्यों ना भूलूं उनका सहयोग, कि उन्होंने ही कहा कि बापू के यहाँ आपको चलना है, वहाँ चल करके आपको उद्बोधन करना है। मैंने कहा मेरा ये सौभाग्य होगा। अभी तो अवार्ड के क्रम में भी आ, नाम दे दिए बापू ने मेरे को। यहाँ खड़ा ही होना सबसे बड़ा अवार्ड है, और इससे भी बड़ा अवार्ड बापू के बगल में बैठ जाना, स्नेह कर लेना, बापू से बात कर लेना। तो मेरे को तो अवार्ड मिल ही चुका है। एक तो औपचारिकता है जो बापू अपने तरीके से पूर्ण करेंगे, नहीं तो अवार्ड तो मुझे मिल ही चुका है। यहाँ आना, आ करके बोलना, दर्शने स्पर्शने वादी श्रवणे भाषणे यथा यत्यवर्ती अंतरंगम स प्रीति इति कथ्यते। मैं साल भर जब जब जाता हूँ बापू के यहाँ katha सुनने जाता ही हूँ। प्रायः मौका लगता ही कोविड में ये क्रम टूटा, पर एक बार ही जाना हुआ, नहीं तो मैं अपने साथ दो तीन लोग को लेके जाता हूँ, राघवेंद्र भैया को लेके जाता हूँ। वो लोग बोलते हैं, मैं केवल सुनता हूँ, और मुझे मालूम है कि Tulsi Jayanti पे मुझे बोलना है, तो मैं पूरे साल का एक ही दिन में बोलता हूँ। तो चम्मच लेके आए थे, अब चम्मच से कितना जल निकलेगा, तो हम सब चम्मच ही लेकर के घूम रहे हैं। ठाकुर के पास जाते हैं, चम्मच लेकर के ही जाते हैं, और पता नहीं ठाकुर हमें समुद्र का पान कराने के लिए बैठे हो। कल हमारे मैथिली चाचा ने कहा ना कि समुद्र आया वर्षा करने के लिए, कितना सुंदर भाव था। तो हम यहाँ तो इसलिए आए थे, पर बापू ने समुद्र की वर्षा मेरे जैसे बालक के ऊपर कर दी, इतना बड़ा बोझ डाल दिया कि तुलसी अवार्ड तो अब तो और संभल करके जे गाँव या चरित संभालें, तो और समझ करके और संभल करके बोलना होगा। कहीं कुछ गलत बोल दिए तो लोग कहेंगे कि बापू के द्वारा अवार्ड मिलने के बाद भी ये ऐसा कह रहे हैं, तो एक जिम्मेदारी हो जाएगी साहब। और एक महादेव की कृपा है कि ऐसा संयोग बना कि बापू को लगा कि नहीं मुझे सम्मानित करना चाहिए, और महादेव की यदि कृपा हो जाए तो कितनी अद्भुत बात है साहब। और काशी के हैं, शंकर की कृपा तो हर एक काशी वासी के ऊपर होती, काशी के कड़कड़ शंकर स्वरूप है हर एक काशीवासी, उसकी मस्ती उसकी अदा एक अलग ही होती है। और हमारे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने अयोध्या कांड में जिस समय आरंभ पर, ऐसे तो सातों कांड में गोस्वामी तुलसीदास जी ने भगवान शंकर को प्रणाम किया है। आपसे हम प्रश्न करें तो सातों कांड में ही किया है ना, सातों में किया है ना, है ना? छह में। किसने कहा छह में? हाँ, ये बात सुंदरकांड में नहीं किया। सुंदरकांड में सीधे हनुमान जी महाराज का, हाँ, ग्यारहवें अवतार हैं। पर जो अयोध्या कांड की स्थिति है, यश्यान केच विवादि भूधरसुता देवा पगा मस्तके भाले भाल विदुर्गले च गरलम यस्यो रसी व्यालराट सोयम भूति विभूषण सुरवर सर्वाधिप सर्वदा सर्व सर्वगत शिव शशिनिभ श्री शंकर पातुमा। वह हमारे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कहते भगवान शंकर जैसा कृपालु देवता कोई नहीं है, इनको मात्र प्रणाम कर लो तो ये कृपा कर देते हैं। अरे जेकर बाबा विश्वनाथ अनाथ कैसे होई हो, हमारे भगवान शंकर अंग में लगाते हैं सदा से चिता की भस्म। ऐसा कौन देवता मिलेगा जो चिता की भस्म, और हमारी और आपकी अंतिम परिणति चिता ही है। हमारे दादाजी katha में सुनाया करते थे कि चित्रकूट के महात्मा थे, वो कहा करते रहे, खाक क्या तू छानता है घर बनाने के लिए। हर व्यक्ति अब भाई भवन बनाता है तो सीमेंट देखने जाता है, उसके बाद बालू देखता है, हर कुछ देखता है कि अच्छा मटेरियल लगे। तो हमारे दादाजी कहा करते थे कि चित्रकूट के महात्मा थे, मेरे से मिलते थे तो बोला करते थे कि श्रीनाथ, आ, लोग आजकल भवन बनाने के लिए भी जाते हैं ना तो मटेरियल टेस्ट करते हैं। तो कहा करते थे कि खाक क्या तू छानता है अरे घर बनाने के लिए, अरे खाक का तू है एक दिन खाक में मिल जाएगा। तो वो भगवान शंकर चिता भस्मालेपो गरल मसनम दिक्पटधरो जटाधारी कंठे भुजगपति हारी पशुपति, हम खाक के ही होने वाले हैं और भस्म ही होने वाले हैं। ऐसा देवता जो चिता की भस्म आज भी महाकाल में प्रातः सुबेरे सुबेरे आप जाएं तो ताजी चिता की भस्म की आग लग, ताजी भस्म लगाई जाती है भगवान शंकर को। और हमारे आदि गुरु शंकराचार्य कह रहे हैं कि ऐसा देवता कौन है तैतीस कोटि में जो कि आपकी चिता की भस्म को लगाए। चिता भस्मा लेपो गरल मसनम दिक्पटधरो जटाधारी कंठे भुजगपतिहारी पशुपति कपाली भूतेषु भजत जगदीश प्रतिबिंब भवानी तब पाणी ग्रहण परिपाटी फलमिदम। हमारी माँ पार्वती को शंकराचार्य जी कहते हैं कि आपकी जब भगवान शंकर के ऊपर कृपा हो गई ना, नहीं तो भगवान शंकर अंग में लगाते हैं सदा से चिता की भस्म, फिर भी शिव परम पवित्र कहलाते हैं। हम दाह संस्कार करके आते हैं तो आकर के स्नान करते हैं, तब अपने को पवित्र मानते हैं। और हमारे महादेव तो चिता के भस्म से ही खेलते हैं।
गोद में बैठाए रहते हैं पार्वती को सदा, फिर भी शिव परम सिद्ध कहलाते हैं। हमेशा माँ पार्वती को अपने सन्निकट बैठाए रहते हैं, उसके बाद भी भगवान शंकर परम सिद्ध कहलाते हैं। घर नहीं, अन्न नहीं, भूषण नहीं, धाम नहीं, फिर भी शिव महादानी कहलाते हैं। दानी कहो शंकर सम नाही। भगवान शंकर से जो मांगा सो दिया। एक भगत हुआ बापू, भगवान शंकर की अद्भुत तपस्या किया, खूब भगवान शंकर का जप किया, भगवान शंकर आए। और जिस समय भगवान <laughs> शंकर आए ना, तो भगवान शंकर को देखा, तो देख करके भगवान शंकर को खूब जोर जोर से रोने लगा। और जब खूब जोर जोर से रोने लगा ना, तो उस समय भगवान शंकर ने कहा, क्या रे रोता क्यों है? अभी तो तूने मेरी साधना उपासना की, मेरे को जप दप के द्वारा प्रकट किया, अब रोता है। तो उस समय उसने कहा कि हम इसलिए रो रहे हैं ना कि हम सोचे थे कि तुम आओगे तो तुमसे मांगेंगे, पर तुमको देख करके मांगने का मन नहीं कर रहा, देने का मन कर रहा है। हाँ। अब भगवान शंकर एक नाग ले करके और बागंबर ओढ़ करके आ गए। तो उस समय ऐसे ऐसे भक्त होते जो मांगा सो दिया। घर नहीं, अंग नहीं, भूषण नहीं, वस्त्र नहीं, फिर भी शिव महादानी कहलाते हैं। अरे देखत भयंकर, देखने से स्वरूप थोड़ा भयंकर तो लगता है। देखत भयंकर नाम शिव शंकर, अरे देखत भयंकर नाम शिव शंकर, पर नाश करते हैं फिर भी नाथ कहलाते हैं। हम लोग के तो नाथ वही है, विश्वनाथ ममनाथ पुरारी, अरे त्रिभुवन महिमा विदित तुम्हारी। हमारे भगवान शंकर की अद्भुत गरिमा है साहब। कल महाराज जी कौन से चित्त मैहर वाले महाराज जी कालिदास जी को उठाए थे, और सरस्वती के विषय में जब कालिदास जी वाराणसी पहुंचे तो सरस्वती ने आ, सीमा पे ही रोक दिया कि यहाँ मत आओ आप। तो ऐसे ही कालिदास जी महाराज भोज की सभा में बापू गए, और जिस समय भोज की सभा में गए तो भोज ने कहा कवि तो बहुत आते हैं, बहुत कवि आते हैं, तो कुछ नया सुनाओ तब तो माने, ये तो कवि तो आते जाते हैं। तो उस समय कालिदास जी ने कहा कि नया क्या सुनाए। तो उस समय कालिदास जी को लगा कि नया सुनना चाहता तो लो सुनाते हैं नया। उस समय भोज की सभा में कालिदास जी ने कहा कि शंकर जी मर गए। सावधानी सुनिएगा, शंकर जी मर गए। जिस समय सुना है उस समय भोज चमका है। भोज ने कहा शंकर जी मर गए? कहाँ शंकर जी मर गए?
उस समय क्या विद्वान थे हमारे कालिदास जी महाराज। जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज उठा रहे, यश्चान के च विवादि भूधर सुता देवा पगा मस्तके, अरे भाले बाल विदुर गले च गरलम यस्यो रसी यालराट, अरे सोयम भूति विभूषण सुरवर सर्वाधिप सर्वदा। वैसे ही कालिदास जी ने एक अंक पे इस श्लोक को उठाया है। अर्धम दानो वर्णमा, उस समय कहा है कि अर्धम दानो वैरणा गिरजा पिर्धम सवस्याहितम देव्यथ्यम जगदी तले पुररहो भावे समिन मीलती। उस समय हमारे कालिदास जी ने कहा कि भगवान शंकर मर गए। उस समय भोज ने कहा कैसे? तो कहा देखो, एक इंसान होता है, उसका एक शरीर होता है। भगवान शंकर के शरीर का दो टुकड़ा हुआ, एक टुकड़ा तो भगवान विष्णु ने ले लिया, एक टुकड़ा तो माँ पार्वती ने ले लिया। तो बताओ रहे कि नहीं रहे? भोज ने कहा नहीं, नहीं रहे। तो कहा जब व्यक्ति नहीं रहता है तो उसके प्रॉपर्टी का बंटवारा होता है, उसके संपत्ति का बंटवारा होता है। तो उस समय कहा अच्छा संपत्ति का बंटवारा, हाँ कहा संपत्ति। तो कालिदास जी महाराज जब संपत्ति बांट रहे हैं, कालिदास जी ने कहा कि देखो गंगा सागर, जो गंगा थी वो सागर में चली गई, जो गंगा थी वो सागर में चली गई। गंगा सागर अंबरम शशिकलाम, शशि जो चंद्रमा है, सिर के ऊपर जो चंद्रमा लगाए है, वो चंद्रमा कहाँ चला गया? वो चंद्रमा अंबर में चला गया, आकाश में चल गया। गंगा सागर अंबरम शशिकलाम नागाजिपत माथलम, और जो नाग है वो सर्प जो है वो पाताल में चला गया। कल नाग पंचमी था, बापू क्या हम भी दूध पिए और उसके बाद सतुआ बाबा भी पिए, दो ही पिए। हाँ, काशीवासी ही ये सब कर सकते हैं, हाँ हाँ, नहीं तो और किसी में नहीं। बाबा ने कहा कि हम दो में ही सामर्थ्य, नहीं तो यहाँ तो चाय वाली टीम ज़्यादा है। हमने कहा चलो ठीक है, हम आपका साथ देते हैं। तो नाग जो है वो पाताल में चला गया। तो उस समय हमारे कालिदास जी महाराज कह रहे हैं कि बंटवारा हो गया। तो उस समय भोज ने कहा उनका जो ऐश्वर्य है, जोग समर्थ प्रणत कल्प नम, हमारे भगवान शंकर में जितने भी गुण हैं, सामर्थ्यवान है भगवान शंकर। ऐसे ही थोड़ी ना लंका दान में दे दिया रावण को। उस समय कहा कि जो संपत्ति थी, जो ऐश्वर्य था, जो उनका जस था भोज, वो तुम्हारे में चला गया, इसलिए आज तुम चक्रवर्ती सम्राट बन करके यहां बैठे हो। उस समय कालिदास जी से कहा है भोज ने कि अच्छा ये बताओ, उस बंटवारे में कभी तुमको भी कुछ मिला? तो कहा हाँ हमें भी कुछ मिला। माम तो भिक्षाटनम, मुझे भिक्षा मांगने वाला जो भगवान शंकर का गुण था वो मुझे मिल गया, इसलिए आज तुम्हारी सभा में आकर के खड़े हैं। अरे कुछ देना चाहते हो तो दे दो। उसी समय राजा भोज ने कालिदास जी को पांच लाख रुपया दिया है साहब, और अपने सभा का कवि कुल रत्न बना करके रखा है।
तो वो महादेव की अत्यंत कृपा की आज अनुभूति हो रही है कि Talgajarda में महुआ में आकर के तृतीय बार, तृतीय की अपने आप महिमा है, त्रिसत्य हो जाए तो आदमी सिद्ध हो जाता है। तो उस भगवान शंकर के अद्भुत इष्ट, जो हमारे भी इष्ट हैं, जो प्राय यहाँ जितने बैठे हैं सबके हाथ में राम लिखा है, उन भगवान रामचंद्र के विषय में कुछ सात्विक तात्विक चर्चा। कितना मिनट बचा है? बीस मिनट? हाँ, बीस मिनट बचा, पांच मिनट दे दीजिए। <laughs> तो कुछ सात्विक तात्विक चर्चा कर लेते, कोशिश करेंगे हरीश भाई। हाँ, भगवान शंकर के जो ईश हमारे भगवान रामचंद्र हैं, और भगवान रामचंद्र का प्रभाव और स्वभाव अद्भुत है साहब। पिछले साल मैंने केवट के संवाद में केवल अस स्वभाव कहीं सुनहु न देखूं, कई खगेश रघुपति सम लेखूं, इसकी चर्चा की और स्पर्श किया और फिर katha को विराम कर दिया था। तो मुझे लगा यहीं से उठाते हैं। भगवान रामचंद्र का प्रभाव और स्वभाव अद्भुत है साहब। तो कौन बोल रहा है? शिव अज पूज्य चरण रघुराई, अरे मोह पर कृपा परम मृदुलाई। उत्तरकांड में हमारे काकभुशुंडी जी महाराज कह रहे हैं, और काकभुशुंडी जी कोई साधारण नहीं है। हमारे गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बीते कल्प सात अरु बीसा। कितने वर्ष से सुमेरु पर्वत में है काकभुशुंडी जी महाराज? गरुण जी से कह रहे हैं कि मैं रुपेश भैया 4.32 बिलियन, अब इसका हिंदी अनुवाद करेंगे ना तो 4.32 अरब हिंदी में, इतने वर्षों से हमारे काकभुशुंडी जी महाराज सुमेरुगिरी पर्वत पे हैं। और गरुण जी से कहते हैं कि मैंने कई अवतार देखे, कई अवतार, पर जो हमारे भगवान रामचंद्र का अवतार है ना, वैसा अवतार ना हुआ न होगा। क्यों? क्योंकि हमारे भगवान रामचंद्र में प्रभाव भी है और स्वभाव भी है। प्रभाव साहब दूर से देखा जाता है और स्वभाव पास निकट बैठ करके अनुभूति की जाती है। और भगवान रामचंद्र के स्वभाव के बारे में हमारे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने रामचरितमानस में खूब लिखा। प्रभाव के ऊपर उतना जोर नहीं दिया है। प्रभाव तो और लोग जितने हनुमान जी महाराज हैं, अंगद जी महाराज हैं, लक्ष्मण जी महाराज हैं, सबने भगवान के प्रभाव को, भगवान बहुत कम स्थान रामचरितमानस में मिलता है जहां भगवान ने अपने प्रभाव को दिखा और सहज वो प्रभाव आया है, कोई कोशिश नहीं की है। जैसे कोई लोग कोशिश करते हैं ना, होते कुछ है, दिखाना कुछ और चाहते हैं, करते कुछ है, समझाना कुछ और चाहते हैं। पर भगवान रामचंद्र का ऐसा स्वभाव नहीं। जिस समय उठा करके रामचरित में सातों कांड को लगाने की कोशिश करूंगा प्रभाव और स्वभाव के माध्यम से, बालकांड से प्रवेश करते हैं। बालकांड में सबसे सुंदर हमारे भगवान रामचंद्र का प्रभाव जनकपुर में देखने को मिलता है।
और कल सतुआ बाबा हट भी कर रहे थे जनकपुर की katha के लिए। तो जनकपुर में ही आ, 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 सबसे अच्छा भगवान रामचंद्र का प्रभाव भी दिखता है और स्वभाव भी दिखता है। जिस समय हमारे हम भगवान रामचंद्र गुरुदेव के लिए फूल तोड़ने के लिए गए ना, तो उस समय हमारे जनक जी गुरुदेव से मिलने के लिए आए अपने मंत्रीगणों के साथ। और जिस समय आए हैं उस समय भगवान रामचंद्र फूल तोड़ने के लिए गए थे, और जिस समय फूल तोड़ के आए हैं, और जनक जी महाराज जो थे ना, ऐसे विद्वान थे जो कि रूप को मिथ्या मानते थे। चाचा रूप को मिथ्या मानते थे और ज्ञानियों को तवज्जो देते थे। पर जिस समय हमारे भगवान रामचंद्र प्रवेश किए हैं ना, भगवान रामचंद्र को देखते ही जनक जी महाराज खड़े हो गए। जैसे कोई सुंदर आकृति को देख लो ना तो मन प्रफुल्लित हो जाता है, वैसे ही हमारे जनक जी महाराज खड़े हो गए हैं। इस दृश्य को हमारे रघुराज कवि ने देखा। जनक जी को जिस समय देखा खड़े होते तो रघुराज कवि ने इस दृश्य को देखा, और रघुराज कवि ने जब देखा ना तो नेत्र का वर्णन करते जनक जी की क्या स्थिति हुई है। अरे रघुनाथ वियोग लिए जब ते तब गे हन दे सवारन दे, धरि धीरज बोल उठी बरुणी पद नीरज के रज झारन दे। नेत्र का वर्णन है। अरे रघुराज वियोग लिए जब ते तब गे हन दे सवारन दे, धरि धीरज बोल उठी बरुणी पद नीरज के रज झारन दे। पुतली कहे मार्ग से हट जा, पुतली कहे मार्ग से हट जा, असुआ कहे पाए पखारन दे। ये जनक जी की स्थिति हुई है, ये भगवान का प्रभाव है। ये जनक जी की स्थिति हुई है भगवान रामचंद्र को देख करके। कहो नाथ सुंदर दो बालक, मुनिकुल तुलक नृपकुल पालक। भगवान के स्वरूप को देख करके हमारे जनक जी एकदम प्रफुल्लित हो गए। जो रूप को मिथ्या मानता था, हमारे गुरुदेव भगवान वशिष्ठ जी इस समय विश्वामित्र जी इतने प्रसन्न हो रहे, इतने प्रसन्न हो रहे, हमारे भगवान को, गुरुदेव भगवान को लग रहा है कि यदि राघवेंद्र किसी और अदा से जनक जी को प्रभावित करते ना तो मजा नहीं आता। पर भगवान रामचंद्र ने अपने स्वरूप से, आइए सरकार, भगवान बैठ जाइए, आप लोग बैठ जाइए सब लोग। हाँ, भगवान रामचंद्र ने अपने स्वरूप से हमारे जनक जी महाराज को प्रभावित किया है। रघुराज वियोग लिए जब ते तब गे हन दे सवारन दे, अरे धर धीरज बोल उठी वरुणी पद नीरज के रज झारन दे। अरे पुतली कहे मार्ग से हट जा, असुआ कहे पाए पखारन दे, अरे पलके कहे मूंद ले राघव को, अखियां कहे और निहारन दे। जे समय भगवान रामचंद्र को देखा है, जनक जी स्तब्ध रह गए हैं। जनक जी को लगा अरे वाह, जानकी जी तो बाद में सखियों के साथ जब भगवान रामचंद्र को देखेंगी तो भगवान जानकी जी को लगा कि खजाना हमारा है और लूट सब रहे हैं। लोचन मग राम ही और आनी और दीने पलक कपाट सयानी। जानकी जी ने नेत्र के माध्यम से भगवान रामचंद्र को हृदय में रखा और रख करके अपने पलक को बंद कर लिया, अपने नेत्रों को बंद कर लिया और कहा आपका यही स्थान है, आप यहीं विराजो, आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है, खजाना हमारा लूट सब रहे हैं। जानकी जी तो बाद में प्रभावित होंगी, सबसे पहले जनक जी महाराज प्रभावित हुए जनकपुर में। और व्यास गादी से मैंने कई बार कहा है कि सबसे पहले जनक जी को लगा कि दामाद के रूप में मुझे यही चाहिए। जानकी जी तो बाद में लगेगा कि नहीं वर के रूप में मुझे राघवेंद्र चाहिए, पर जनक जी को भी लग रहा कि यदि दामाद हो ना तो राम जैसा ही हो। विश्वामित्र जी को लगा कि अब तो ज्ञानी देख करके चला गया, अब भगवान रामचंद्र को कैसे भी करके, कैसे भी योजना बना करके और भेजना चाहिए, जा करके जनकपुर का दर्शन करके आ जाए। कल उमाशंकर चाचा बहुत सुंदर लक्ष्मण चरित्र कह रहे थे। लक्ष्मण जी का कोई साहब मन में कल्पना ही नहीं था, बाल ही ते निजपति हित जानी। लक्ष्मण जी की कोई ख्वाहिश ही नहीं थी। गुरु पितु मातु न जाना हूं कहूं, ना गुरु को जानता हूं, ना पिता को जानता हूं, ना माता को जानता हूं, किसी को नहीं जानता हूं, राम के सिवा मेरा अस्तित्व में कोई है नहीं, और उनकी सेवा कोई शौक नहीं, कोई विचार नहीं। और वो हमारे लक्ष्मण जी महाराज जाकर के जनकपुर में उनके मन में लालसा हो जाए, वारे गोस्वामी जी महाराज, ऐसा मालूम तो नहीं पड़ता है कि लक्ष्मण जी को लालसा हो जाए, पर जनकपुर में लक्ष्मण जी को लालसा, लखन हृदय लालसा अभिषेक की लालसा किसकी द्वारा प्रेरित की गई है? हमारे दादाजी कहा करते थे कि लालसा जो है, हमारे गुरुदेव भगवान के मन में कल्पना हुई कि यदि जनक जैसा ज्ञानी भगवान के स्वरूप को देख करके, भगवान के प्रभाव को देख करके खड़ा हो सकता है, तो जिस समय जनकपुर में निकलेंगे तो क्या दृश्य होगा। उसी समय हमारे लक्ष्मण जी के मन में लालसा हुई है, योजना बनी। और जिस समय भगवान रामचंद्र प्रवेश किए हैं जनकपुर में और जब पंथ यात्रा किए हैं ना, तो उस समय धाए धाम काम सब त्यागे, सब काम दाम छोड़ करके दौड़ने लगे। भगवान का एक रूप देख ले। माताओं को मर्यादा है तो माता जुगती भवन झरोखन लागी, निरखई राम रूप अनुरागी, झरोके में से भगवान रामचंद्र का दर्शन कर रही हैं। उस समय भगवान रामचंद्र ने अपना जो प्रभाव उस समय दिखाया है जनकपुर में, लालन दृष्टि पड़ी जब ते पिया नाम सुने असुआ झरी आए, अरे प्रेम सखी, जनकपुर वालों की ये स्थिति हो रही है। अरे लालन दृष्टि पड़ी जब ते पिया नाम सुने असुआ झरी आए, अरे प्रेम सखी मधुकी मखिया फिर जाए सो फिर हाथ ना आवे, अरे कागज तो करते न उठे कर कापति लेखनी कौन उठावे, अरे मूरत श्री रघुनंदन की लिखते न बने लखते बनी आयर में ढूंढ लिए अपने प्रभु को जो लाल अमोलक लाखन में, प्रभु के अंग में नरमी जितनी उतनी नरमी नहीं माखन में। अरे छवि देखत ही मैं तो छाकी भई, मेरे चित्त चुराए लियो छड़ में, जियरे में बसो हियरे में बसो, अरे पिया प्यारे बसो दो आखन में।
जनकपुर वालों को तो एकदम भगवान रामचंद्र ने क्षतिग्रस्त किया अपने स्वरूप से। जब तक किसी प्रॉपर्टी, जब तक किसी जमीन या जब तक किसी चीज के ऊपर अधिकार नहीं होता है ना, तब तक वो चीज बहुत अच्छी लगती है। भगवान रामचंद्र के साथ जनकपुर में यही हुआ है। जब तक भगवान रामचंद्र धनुष यज्ञ में नहीं गए, धनुष नहीं तोड़ ले, तब तक भगवान रामचंद्र का प्रभाव था। और जो धनुष तोड़ लिए है ना, तो जनकपुर वालों को लगा अब तो ये हमारे हो गए। जो स्वरूप को देख देख करके एकदम कायल हो रहे थे, वो जब भगवान रामचंद्र धनुष तोड़ दिए, इस समय राम मध्य धनु तोड़ा, धनुष टूट गया है ना, तो वही लोग अब भगवान रामचंद्र को कह रहे हैं कि जानकी तो ज्यादा सुंदर है। हमारे प्रातस्मरणीय पूज्यपाद बक्सर वाले मामा जी कहा करते थे, बहुत सुंदर कहते थे कि जनकपुर वाले उस समय कहने लगे कि कमी तो बस इतनी सी है कि दुल्हा थोड़ा सा काला है, सब कुछ ठीक है पर माजरा बस एक ही खराब है कि दुल्हा थोड़ा सा काला है। अच्छा, एक बार हुआ, फिर भगवान रामचंद्र को जब बारात लगती है और पूजन वूजन होता है ना, द्वार पूजन होता है, उस समय भगवान रामचंद्र बैठे हैं, दशरथ जी बैठे हैं, जनक जी बैठे हैं, जनक जी पूजन कर रहे हैं भगवान रामचंद्र का। तो जिस समय वहां बैठे तो उस समय भी आज की बात सुनो सजनी मड़वे प्रगटे एक कौतुक भारी। जनकपुर वाले बहुत सुंदर बोलते हैं इसको, बक्सर वाले। आज की बात सुनो सजनी मड़वे प्रगटे एक कौतुक भारी, अरे जेवन लागी बारात जब मिथिलेश की नारी चढ़ी अटारी। मिथिलेश की जितनी जानकी जी की सखियां हैं सब अटारी पे चढ़ गई। जेवन लागी बारात जब मिथिलेश की नारी चढ़ी अटारी। राम को रूप, जिस समय भगवान रामचंद्र को देखा तो उस समय फिर बोलना, गारी होती है अपने यहाँ, अमी गारी गारो गरल गारी की ले। हमारे यहाँ तो ऐसी ऐसी गाली होती है बापू ना कि जिसके नाम पे गाली न दिया जाए तो नाम लिख करके दिया जाता है कि थोड़ा हमारे भी नाम से गाली हो जाए विवाह में। तो जिस समय भगवान रामचंद्र को देखिए ना, तो उस समय सबों ने व्यंग मारा कि दशरथ गौर कौशल्या गौरी तुम श्यामल कित घर से, तुम्हारे बाप गोरे। और माताओं का जो नेटवर्किंग होता है ना, बड़ा सुंदर होता है। दो पुरुष यदि ट्रेन में यात्रा करेंगे ना तो कभी बात नहीं करेंगे, स्टेशन आएगा उतरेंगे चले जाएंगे। पर एक माँ दूसरे माँ से मिल जाए तो पूरा इतिहास पुराण सब बात हो जाती है। सब तो सब खोज खबर करके जनकपुर की स्त्रियां रख ले कि तुम्हारी माँ भी गोरी, तुम्हारे बाप भी गोरे, तुम श्यामल कित घर से, तुम करिया कहाँ से आ गए। तब भगवान को लगा ये बड़ी बेइज्जती हो रही है। तब अपना जो आ, उसको क्या बोलते हैं, जो सेहरा, सेहरा ना, सेहरा में से थोड़ा सा हटा करके ऊपर देखा, और जब ऊपर देखा है तो सखियां फिर स्वरूप को देखी है ना, तो फिर कायल हुई है। राम का स्वरूप निहारत ही सब भूल गई देवन गारी, सब भूल गई गारी उरी देना। लेत रहे अवधेश को नाम, दशरथ जी को सोच सोच के गाली दे रही थी, लेत रहे अवधेश को नाम, देने लगे मिथिलेश को गारी। जी समय जनक जी को गारी पड़ने लगी, जनक जी ने कहा अरे तुम हमारे पक्ष में हो कि राम पक्ष में हो।
भगवान का स्वभाव प्रभाव दिखाया और स्वभाव स्वभाव फिर जनकपुर में। जे समय परशुराम जी आए हैं, परशुराम जी बोलना चालू किए हैं, उस समय भगवान रामचंद्र बैठे हुए हैं। और जनक जी का भी प्रसंग उठा करके देखिए, पृथ्वी वीरों से सुनने हो गई, वीर मही न मही मैं जानी, अरे कहो कहा या लाभ न भावा, काहू न शंकर चाप चढ़ावा। ये सुनने के बाद भी राघवेंद्र बैठे हैं सर, रघुवीर उसके बाद भी बैठे हैं, कोई साधारण नहीं है। गोस्वामी जी ने इनको रघुवीर की उपमा दी, उसके बाद भी बैठे हैं। लक्ष्मण जी को लगा कि तुमको खड़े होके बोलना चाहिए। अब लक्ष्मण जी को जिस समय बर्दाश्त नहीं हुआ, लक्ष्मण जी खड़े हुए हैं, अरे जनक कही अनुचित बानी, विद्यमान रघुकुल मन जानी। अरे तुम जानते हो कि कोई साधारण नहीं है, रघुकुल मनी है, और उसके बाद भी तुम बोल रहे, अरे कहीं ना सकत रघुवीर डर लगे बचन जनुबान, बाण की तरह तुम्हारे शब्द लग रहे हैं, संभाल के बोलो। ये समय लक्ष्मण जी बोलने लगे हैं ना, जानकी जी बड़ी प्रसन्न। लखन सको बचन जब बोले, डगमगानी मही दिग्गज डोले, सकल भूप सब लोग डराने, अरे सिय ही हरस जनक सकुच आने। जनक जी महाराज को संकोच हुआ, जानकी जी को लगा वाह वाह वाह, इतना सुंदर छोटा बोल रहा तो बड़ा बोलेगा तो कितना बढ़िया बोलेगा। और मां को मालूम नहीं कि बड़ा बोलता नहीं, इसलिए छोटे को बोलना पड़ता है। जनकपुर में प्रभाव और स्वभाव का बड़ा सुंदर परिचय दिए। फिर अयोध्या कांड में भगवान गोस्वामी जी ना प्रभाव दूत नहीं है, स्वभाव दूत है। अयोध्या कांड में भगवान के स्वभाव को ही केवल दिखाया। भरत जी के आगे स्वभाव, हमारे केवट के आगे स्वभाव। अरण्य कांड में, अरण्य कांड में भी भगवान ने स्वभाव का ज्यादा, कबंध का उद्धार प्रभाव के रूप में है, पर उसकी इतनी व्याख्या नहीं, स्वभाव। शबरी के आश्रम में गए और शबरी के आश्रम में गए हैं और जा करके नवधा भक्ति का उपदेश किया। नवधा भक्ति के ऊपर भी कल बहुत चर्चा हुई। बापू हम युवान है ना, तो हमको तो प्रैक्टिकल चाहिए सब कुछ। राम को पूजो, राम को पूजो, मूर्ता मूर्ति जो होती है ना, उनको हम लोग प्रणाम कर लेते क्योंकि संस्कार में दिया जाता है। पर हमारे दादाजी कहा करते थे ना कि आ, कोई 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 राम रूप में आपको दिख जाए ना तो उसकी पूजन करो। कहा करते थे katha में, एकदम दबा के कहा करते थे कि रामचरित मानस को गाने वाले के अंदर राम का गुण आना ही चाहिए, एकदम आना चाहिए। तो उस समय हमारे भगवान रामचंद्र जिस समय शबरी के आश्रम में गए हैं और उस प्रसंग को उठा करके देखिए तो शबरी के आगे नवधा भक्ति का उपदेश किए हैं। जो नवधा भक्ति का, बापू हमारे आपके जो फ्लावर्स हैं ना छोटे छोटे, वो हमसे भी बहुत सोशल मीडिया पे जुड़े हुए हैं। तो मुझे लगता था कि राम के रूप में तो मैंने अपने दादाजी को भी देखा, बापू को भी देखता हूं तो वही स्वरूप दिखता है, सरलता, सहजता, उदारता। भगवान रामचंद्र का सबसे बड़ा स्वभाव जो है कि सुना हो उदार सहज रघुनायक। जो उदार व्यक्ति है उसको भगवान रामचंद्र बहुत प्रसन्न कर दे। पांच मिनट में प्रसंग को विराम करूं। उदार, जो उदार चरित्र का उदार हो, और दलिद्र हो तो <laughs> दलिद्र से सब घबराते हैं। सुमन पूछे सुमनी से काहे बदन मलिन, अरे का गाठी से गिर गयो का काहू को दिन। यदि पत्नी दलिद्र हो तो पति उदार होता है, और पति दलिद्र हो तो पत्नी उदार होती है। और अच्छा, यदि पत्नी पत्नी दोनों उदार ना हो और दलिद्र हो जाए तो फिर बड़ा गड़बड़ होता है, बड़ा गड़बड़ होता है। और उदार स्वभाव हो यदि तो उसकी तो एक अलग मस्ती होती है, एक अलग गरिमा होती है साहब। और दलिद्र हो, एक katha चल रही थी, katha में एक श्रोता आता था katha सुनने के लिए, और जब katha सुने ना तो बहुत आनंद से सुने। आखिरी दिन उसको लगा, दलिद्र था, उसको लगा कि व्यास जी ने इतनी सुंदर सुंदर कथाएं सुनाई हैं तो इनको आज कुछ दक्षिणा देना चाहिए, दक्षिणा। तो जब दक्षिणा देने का बाद आया, आखिरी में पूर्णावती होता था तो उसमें कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लोग देते थे, तो उसने भी लाइन लगाया। अब लाइन सोच लीजिए कि शंकराचार्य जी की प्रतिमा के पास से लगाते हुए आया। नीलेश भाई नोट रखे हैं, कोई पैसा वैसा रखे हैं? इतना बड़ा नहीं था, पांच वाला नहीं, दो आ गया। तो सतुआ बाबा जैसे कि दलिद्र जो होता है उससे नोट नहीं उठता है, तो वो बेचारा लाइन लगाया, लाइन लगा करके पांच का नोट, ये तो पाँच सौ का है, पांच का नोट ऐसे दबा करके आया। और जब दो तीन लोग बचे थे ना, तो उस समय उसने, अब मुट्ठी बांधे रहिए बापू तो पसीना होता है, तो अब यहाँ तो एसी चल रही है तो भी मुझे पसीना हो रहा है, और वहाँ तो पंडाल में katha थी, एसी उसी तो था नहीं। तो जब दो तीन लोग <laughs> बचे थे ना, तो उसने मुट्ठी खोला। जब मुट्ठी खोला तो देखा तो नोट गीला हो गया था। और जब नोट गीला हो गया था तो नोट को देख के करा, अरे राम राम राम, तू रो रहा है, तू क्यों रो रहा है? मेरा और तेरा वियोग हो रहा है इसलिए तू रो रहा है। अच्छा तू रो मत, कोई बात नहीं, मैं तुझे वापस जेब में रख लेता हूँ। जेब में रखा, वापस मुड़ा, कहा बाबा जय सिया राम, हो गया, आप तुमको दान दे तो मेरा नोट रो रहा है साहब। उदार चरित्र, स्वभाव का व्यक्ति उदार हो तो भगवान रामचंद्र उसको सन्निकट कर लेते हैं। तो बापू आपके दो चार फ्लावर है ना, उसमें से एक है, उसका क्या नाम है, कौन कपूर करके है, उदित कपूर, वो आपको महबूब बोलता है। आप महबूब को मेरा जय सिया राम बोल देना मुझे। तो महबूब बोला तो मैंने कोरोना के टाइम में ना बहुत चिंतन किया कि महबूब, तो महबूब किसने रामचरितमानस में कहा, तो वो उर्दू शब्द है महबूब। पर जब भगवान रामचंद्र भगीरथ भी आ गए हैं ना माँ शबरी के आगे, तो वाल्मीकि रामायण में वर्णन मिलता है कि माँ शबरी की आयु तिरासी हजार वर्ष की है।
जब भगवान रामचंद्र उनके पास गए। शब्र के उदाहरण में गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज इसीलिए शबरी को रखते हैं। तिरासी हजार वर्ष की आयु है और जिस समय हमारे भगवान रामचंद्र गए हैं ना, तो मां शबरी को तीन तीन बार भामनी शब्द कहा है। जनक सुता के सुधी भामनी, अरे कह रघुपति सुन भामनी बाता, अरे नौमो एको जिनमें होई नारी पुरुष सचराचर सोई, सोई अतिशय प्रिय भामनी मोरे। तीन तीन बार भामनी शब्द का प्रयोग किया। सुंदर कौन? जिसके अंदर भक्ति विद्यमान है। तो हमें तो प्रैक्टिकल चाहिए कि हमारे को भी कोई शबरी दिखे, तो शबरी कौन है? तो आ जाओ महुआ में, कहां मिलेंगे? आ जाओ शंकराचार्य जी के हॉल में। कहां मिलेंगे? Tulsi Jayanti पे मिलेंगे। कहां मिलेंगे? हनुमान जी के सामने मिलेंगे, जिनके में नौ नौ भक्ति विद्यमान है। ऐसे हमारे पूज्य बापू हैं। मुझे लगा, जो मुझे मेरा भाव है, आप मानो चाहे मत मानो, वो आपकी मौज। मैं नौ भक्ति घटा दूं पर समय नहीं है, दो मिनट में लगाना है। प्रथम भगति संतन कर संगा, संतों का जो सम्मान पूज्य बापू करते हैं वैसा दृष्टि में अभी तक कोई नहीं दिखता, आगे हो पता नहीं। दूसरी रति मम कथा प्रसंगा, सब में शर्त है कथा के प्रति जो बापू का सम्मान है, जो व्यास गद्दी के प्रति सम्मान है। आज नए नए वक्ता हो रहे हैं, नाम तक नहीं लेते साहब, रात में कैसेट लगा के सुनते हैं, सुबह उस वक्ता का नाम नहीं लेते। हमारे दादाजी कहते थे कि उसका नाम लोगे तो तुम्हारी भी गरिमा बढ़ेगी और तुम्हें लोग सोचेंगे कि इतने लोगों को पढ़ता है, इतने लोगों को सुनता है, और जो बोल के गया उसकी भी गरिमा बढ़ेगी कि वो जीवित है। गुरुपद पंकज सेवा, गुरु के त्रिभुवन दादा के चरणों में क्या सेवा है साहब। गुरुपद पंकज सेवा तीसरी भगति अमान, चौथी भगति मम गुण गण। क्या भगवान राम जेरूसलम जैसे गुफाओं में जाकर के कथा कहने वाला कौन होगा साहब रामचरितमानस? इसीलिए इतनी ऊंची ग्रंथ माना गया रामचरितमानस। अभी तक तो कोई नहीं हुआ, आगे का पता नहीं। मंत्र जाप मम दृढ़ विश्वासा, पंचम भजन सुवेद, बापू जैसा जाप, मैं बोलूं ज्यादा तो अतिशयोक्ति हो जाएगी साहब। तो बस समय का सीमा हो चुका है, हाँ दस बीस हो रहा है, एक मिनट ये लोग एक्स्ट्रा नहीं देने के मूड में हैं, तो छोड़िए। भगवान रामचंद्र का प्रभाव, अस स्वभाव कहीं सुनहु न देखूं, अरे कई खगेश रघुपति सम लेखूं। हमारे भगवान रामचंद्र का प्रभाव और स्वभाव, और स्वभाव जब सबसे ज्यादा, हाँ उत्तरकांड में जिस समय भरत जी महाराज की पुण्य करुणा निधि भरत हकारे, अरे निज कर जटा राम न्यू आरे, बैठा के गोद में एक एक जटा को सुलझाएं और भरत जी महाराज से कहा अरे कम से कम चौदह वर्ष में कंघी तो कर लिया होता, जटा बना के रखा है। तो उस समय भरत जी महाराज ने कहा प्रभु भक्त तो उलझाना जानता, सुलझाना तो आप जानते हो। यदि आप सुलझाओगे तो सुलझा दोगे, यदि हम और सुलझाने चले ना तो उलझ जाएगा। तो बापू आनंद तो आया मुझे, मैं को मेरे को जो बोलना था मैं बोल करके अपनी वाणी को विराम दे रहा हूँ। आप ऐसे ही स्वस्थ बने रहें, मस्त बने रहें, और आपका ये जो नाम जाप है, हाँ जो नाम जाप है वो निरंतर चलता रहे और ऐसे ही मस्ती बने रहे। इसी के साथ अपने वाणी को विराम। बोलिए सियावर रामचंद्र भगवान की जय, बाल कृष्ण लाल की जय, पवन सुत हनुमान जी महाराज की जय, हर हर महादेव।
रामचंद्र भगवान की जय, जय। काशी विश्वनाथ विजयते तराम। बहुत शोभनम।